अरे ये गजब हो गया, कुएँ ने कुएँ में कूद के आत्महत्या कर ली। भाई साहब ऐसे मत करिए, ये झूले टूट जाएंगे। इन ट्रैकों को थोड़ा सा व्यवस्थित खड़ी करते हैं तो सुविधा अच्छी होती। सुविधाएं तो इस गर्मी में गोवंश के लिए भी बढ़नी चाहिए। अब आप कहेंगे यार मैं कितनी सारी गोलमोल बातें कर रहा हूँ। इन तमाम गोलमोल बातों के सही मायने विस्तार से आप तक पहुँचाऊँगा, मगर उससे पहले होली की अनेक शुभकामनाओं के साथ आपका स्वागत है हमारे इस विशेष कार्यक्रम जनता रिपोर्टर में। ये कार्यक्रम की चौथी कड़ी और इसमें हम कोशिश करते हैं कि आप लोगों से मुद्दे मंगवाएं और आपके नाम के साथ उन मुद्दों को लोगों तक पहुंचाएं, व्यवस्था में बैठे हुए लोगों तक पहुंचाएं, जनता तक पहुंचाएं, ताकि इस विषय पर कुछ काम हो सके। तो आज जो मैंने शुरू में चार बातें बोली वो चारों ही अलग अलग मुद्दे हैं। हम जब उन मुद्दों को एक बार सुनते हैं या समझने की कोशिश करते हैं तो हमें बड़ी सामान्य से लगते हैं, मगर थोड़ा सा उस पर गौर करेंगे तो आप सभी को लगेगा कि ये विषय बड़े गंभीर है, ये कभी भी किसी हादसे का कारण बन सकते हैं, तो इन पर ध्यान दिया जाना चाहिए। जो पहला विषय हमारे ध्यान में लाए हैं वो आया है डिप्टी से, डिप्टी के नर्मदा शंकर जी पालीवाल। उन्होंने हमें बताया कि जो उनका गांव है समीपवर्ती आरटीओ के आगे तरफ रास्ता जाता है, डिप्टी सुंदरचा और काफ़ी ज़्यादा गाँव उस तरफ है, काफ़ी ज़्यादा लोग के आवागमन का वो रास्ता है। मगर इन दिनों परिवहन विभाग जो कि हाईवे पर चेकिंग कर रहा है, तो वहाँ उस चेकिंग के कारण काफ़ी ज़्यादा गाड़ियाँ खड़ी रहती है, काफ़ी ज़्यादा एक जमावड़ा हो जाता है। तो उस कारण से ये आने जाने वाले लोग जो उन गाँवों से लोग शहरों शहर की तरफ आते हैं, rajsamand जिला मुख्यालय की तरफ आते हैं, उनको वो सड़क पार करने पर या उस जगह अगर उस भीड़ में एक हादसे की आशंका हमेशा बनी रहती है। और वैसे भी अगर आप लोग उस जगह के बारे में जानते हैं तो वहाँ पर ऑलरेडी थोड़ा सा तो रॉन्ग साइड हमेशा से चलना पड़ता है, वो हमेशा ही एक गंभीर दुर्घटना की स्थिति वहाँ बनी रहती है। तो अगर इन गाड़ियों के यहाँ रुकने से, और काफ़ी गाड़ियाँ ऐसी भी है जो ये चेकिंग देखकर पहले ही रुक जाती है, तो उसके कारण वो साइड के कुछ रास्ते भी ब्लॉक हो जाते हैं, साइड की कुछ जगह भी ब्लॉक हो जाती है, तो दुर्घटना की आशंका और बढ़ जाती है। हालांकि उन्होंने कहा कि परिवहन विभाग भी अपनी जिम्मेदारी निभा रहा है, हम भी जानते हैं, मगर इन तमाम जिम्मेदारियों को निभाते हुए थोड़ा सा इन चीज़ों को इस प्रकार से नियोजित किया जाना चाहिए, इस प्रकार से इनका नियोजन होना चाहिए कि ये चेकिंग भी चलती रहे भले ही, मगर किसी भी एक हादसे की आशंका से थोड़ी सी सावधानी बरती जा सके। तो अच्छा विषय था। दूसरा जो विषय मेरे ध्यान में लाए हैं वो है कुलदीप जी नंदवाना। आप उस विषय को अगर सुनेंगे तो आपको लगेगा यार लोग कितना गंभीरता से अपने शहर से कई बार जुड़ जाते हैं। विषय जेके गार्डन का है। आपको पता होगा कि नगर परिषद के द्वारा उस जेके गार्डन में, जो कि कलेक्ट्री के जस्ट पास में बड़ा सा गार्डन है, वहाँ पर बच्चों के लिए काफ़ी खिलौने लगाए गए। और मैंने एक पुराने एपिसोड में बताया भी था किस प्रकार से बच्चे वहाँ खेलते कूदते आपको दिखाई दे रहे हैं, एक अच्छा वातावरण दिखाई देता है। मगर उन्होंने वहाँ से एक वीडियो भेजा मुझे, हालांकि वो वीडियो मैं इसलिए नहीं चला रहा हूँ कि मुझे इस एपिसोड में मैं नहीं चलाना चाह रहा हूँ, मगर उस वीडियो के माध्यम से उन्होंने बताया कि उन झूलों पर, उन खिलौनों पर बड़ी उम्र के लोग भी खेलते और कूदते दिखाई दे रहे हैं उस वीडियो में। साथ ही उन्होंने एक मैसेज डाला है कि ये क्योंकि ये सारे खिलौने बच्चों के लिए है, एक नियत बाहर के लिए हैं, एक वज़न उसका एक लिमिटेड होता है, तो उससे अगर ज़्यादा वज़न के लोग उस पर जाएंगे तो ये चीज़ें बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगी, बहुत जल्दी टूट जाएगी। और आखिर में उन्होंने एक बड़ी अच्छी पंक्ति इस्तेमाल की है कि भाई साहब, हम हर एक चीज़ के लिए नगर परिषद या प्रशासन या इन तमाम राजनेताओं को दोष देते हैं, कहीं जिम्मेदारी हमारी भी बनती है। तो यकीनन उस वीडियो को देखने के बाद मैं आप सभी से आग्रह करूंगा कि हम ये ध्यान रखें कि बच्चे खिलौनों वो खिलौने बच्चों के लिए हैं, उनको बच्चों के लिए ही रहने दिया जाए। कोशिश ये रहे कि वो जितना ज़्यादा चल सके उतना चलाया जाए, हम ऐसी कोई हरकत ना करें जिससे वो खिलौनों को नुकसान पहुंचे। अपने बचपन को उन बच्चों को खेलते हुए देखकर याद कर लीजिए, उन खिलौनों पर अपने घूमते झूलते अपने बचपन को याद ना करें। आपका वजन उन खिलौनों को बड़ा ही नुकसान पहुंचा सकता है। अगला विषय अगला विषय जो मैंने शुरू में बोला था ना, कुएँ ने कुएँ में कूद के आत्महत्या कर ली। अब आप कहेंगे ये क्या हुआ? विषय है जो एमडी से हम आगे राजावास की तरफ जाते हैं, जो भाटोली पुलिया बन रहा है, उससे पुलिये के कारण कुछ रास्ता बंद, काफ़ी समय से बंद है वो, तो उसके लिए वहाँ एक वैकल्पिक मार्ग दिया गया, एक बाईपास दिया गया। और बाईपास था जो एक एमडी से होते हुए सीधा भाटोली को जोड़ता था। मेरे पास काफ़ी फ़ोन आए कि उस रास्ते पर एक कुआं था और वो कुआं उधर से जो आवागमन बढ़ा, डंपर आए, बड़ी गाड़ी आई तो वो ढस गया। और उस कुएं के ढसने के बाद हालांकि वहाँ से फिर उस रास्ते को भी आ, के आने जाने के लिए मना करने के बाद दूसरा एक रास्ता खोला गया है, मगर वो रास्ता अभी भी चालू है। और उस चालू उसके साथ साथ सबसे बड़ी समस्या है कि वो कुएं की जो मैं कल मैं स्थिति देख के आया तो वास्तव में किसी भी एक बड़े हादसे को निमंत्रण दे रहा है। और मैंने कुछ एपिसोड पहले आपको बताया भी था कि हम लोगों ने अब एक व्यवस्था ऐसी बना ली है कि कोई दुर्घटना होती है तो हम बड़े जल्दी फिर सारी चीज़ें करते हैं। पर मैं आग्रह करूंगा उन ठेकेदार अगर वो उससे जुड़े हुए हैं तो उनसे, या जो भी उस कार्य को देख रहे हैं, जो भी विभाग उस कार्य को देख रहा है, उनसे आग्रह है कि ऐसी कोई व्यवस्था की जाए कि हमें कम से कम इस कुएँ को दुरुस्त कराने के लिए या उस रास्ते को सुगम बनाने के लिए किसी हादसे का इंतज़ार ना करना पड़े, उससे पहले ही इसको दुरुस्त कर दिया जाए। अब आते हैं आज के आखिरी विषय पर। आखिरी विषय आया हमारे पास सोनू जी पालीवाल के माध्यम से। इनको आप में से अधिकांश लोग जानते होंगे, गौ सेवा से लंबे समय से जुड़े हुए रहे हैं। इन्होंने मुझे पूर्व में भी एक विषय बताया था और वही विषय आज भी मैं आपके सामने ला रहा हूँ, क्योंकि इन्होंने एक दो दिन पहले मुझे पुनः इस विषय के बारे में बताया। और वो होता है जो मंडा में जो पशु चिकित्सालय है वहाँ से जुड़ा हुआ। उन्होंने बताया कि भाई साहब बाकी सब चीज़ें तो छोड़िए आप, सुविधाएँ तो आ, उनकी तो बात नहीं कर रहा हूँ, मगर एक जो सबसे बेसिक सुविधा होनी चाहिए वहाँ पर कि वो जो गोवंश वहाँ आता है या जो दूसरे कुछ अगर पशु वहाँ इलाज के लिए, उपचार के लिए आते हैं, उनके लिए वहाँ पीने की पानी की भी माकूल व्यवस्था नहीं है। उससे पहले भी उन्होंने मेरे को एक बार वहाँ बुलाया भी था, मैं गया भी था, मगर उसके बाद जहाँ व्यवस्था हो गई थी तो हम लोगों ने सोचा कि चलो हो गई है व्यवस्था। उस वक्त भी उन्होंने यही बताया था कि हमको पास से पानी भर भर के लाना पड़ रहा है और इन गौ माता को पिलाना पड़ रहा है। बड़ी दुखद स्थिति थी। मगर अब उन्होंने कहा है कि जैसे जैसे गर्मी बढ़ रही है, पानी की आवश्यकता वहाँ और ज़्यादा होने लग गई है, परंतु हालात अभी जस के तस है, अव्यवस्था अभी जस के तस है, तो क्यों ना इस कार्यक्रम के माध्यम से मैं जिम्मेदारों तक ये बात पहुँचाऊँ कि गर्मी के इस माहौल में वहाँ पानी की माकूल व्यवस्था की जाए। ये चार विषय थे और हमारी कोशिश थी कि इन चारों विषय तक आप तक पहुँचाए। इन चारों विषयों को जिन्होंने हम तक पहुँचाया, हमने उनके न केवल नाम लिए, बल्कि हम इस कार्यक्रम के माध्यम से उनको धन्यवाद भी देते हैं कि आप जैसे जब जागरूक लोग होते हैं, जो सार्वजनिक हित के ऐसे विषय हम तक पहुंचाते हैं, तो हमें अच्छा लगता है। और इन विषयों को जब हम सभी के समक्ष रखते हैं तो हम कोशिश करते हैं कि इन विषयों पर कुछ काम हो। अगर आपको भी लगता है कि ऐसे कोई विषय आपके आसपास दिखाई देते हैं, आप चाहे कहीं पर भी रहते हैं, मगर आपको लगता है कि ऐसा कोई विषय हो सकता है, तो विषय हम तक भेजिए, उसके फ़ोटोग्राफ्स, वीडियो, उसकी जानकारी हम तक भेजिए, आप अपना नाम भी हम तक भेजिए। हम कोशिश करेंगे इस Janta Reporter के माध्यम से इस जागरूक जनता की तमाम रिपोर्ट लोगों तक पहुंचा सके। जुड़े रहे rajsamand Express से। धन्यवाद।